नमस्कार दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में एक बहुत ही शानदार और पॉजिटिव न्यूज़ के साथ। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले राधे राधे और आप सभी को मुहर्रम पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं। देखिएगा, बहुत ही शानदार आप सभी के लिए एक पॉजिटिव न्यूज़ है। पॉजिटिव न्यूज़ देखिए, अंधेरे में उजाले की किरण है। अग्निशमन विभाग से बहुत बड़ी अपडेट मिल रही है भर्तियों से संबंधित। साथ में आप देख रहे हैं कि कुछ भर्तियां बहुत साल से रुकी है, हम उस पर विशेष आकर्षण करेंगे। साथ में पटवारी भर्ती पर एक और ज़िले के लिए अपडेट मिली है और इसके साथ साथ जो डाटा एंट्री ऑपरेटर का जो सीधी सी बात है योग्यता है उसको फिर से बदला गया है और ये क्या चीज़ है पूरा आपको समझाऊंगा मैं। फिलहाल आज फिलहाल बिना किसी तरीके की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से जाएं सब्सक्राइब। तो सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को एक बहुत ही शानदार और पॉजिटिव न्यूज़ देना चाहूँगा। सबसे पहले अगर मैं बताना चाहूँ कि जो डाटा एंट्री ऑपरेटर है उसकी योग्यता में फिर से परिवर्तन किया गया, परंतु ये परिवर्तन छत्तीसगढ़ शासन ने नहीं, जो न्यायालय में भर्ती हो रही है उसके संबंध में। जैसा कि आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, देखिएगा यहाँ क्या बताया गया है। कार्यालय स्थापना द्वारा स्टेनोग्राफर एवं सहायक ग्रेड तीन के रिक्त पदों की भर्ती हेतु जारी विज्ञापन में शैक्षणिक योग्यता हिंदी मुद्रलेखन उत्तीर्ण करने का प्रमाण पत्र रखा गया था, ठीक है, अनिवार्य किया गया था, उसको क्या कर दिया गया, विलोपित कर दिया गया। अब उसके स्थान पर क्या रखा गया है, आपको 5000 की डिप्रेशन के साथ जो स्पीड है वो आना चाहिए और उसका जो है आपका स्किल टेस्ट होगा, बस ये आपके पास होना चाहिए। मतलब अगर आपके पास पीजीडीसीए का है और अगर आपको आता है तो उतना पर्याप्त है। इसमें प्रमाण पत्र वाला जो है वो संशोधन कर दिया गया है ना। तो ये एक जाहिर सी बात है आप लोगों के लिए शानदार है जिन्होंने फॉर्म भरा था कुटुंब न्यायालय रायपुर का जो दिसंबर में निकला हुआ था, और यहाँ पे 22 आठ 2022 से 27 आठ 2022 तक पुनः आवेदन आमंत्रित किया गया। मतलब जिन लोगों ने फॉर्म नहीं भरा था, जिनके होता है जैसा कि लोग बोल रहे थे कि भाई इसमें प्रमाण पत्र लगेगा, तो बहुत सारे लोगों के पास नहीं था, इस वजह से बहुत सा कम फॉर्म गया था। अब क्या हो रहा है कि अब जो न्यायालय है उन्होंने कहा कि नहीं भाई, जिसके पास पीजीडीसी की डिग्री है या जिसके पास पाँच हज़ार मतलब पीजीडीसी डिग्री उसी के पास रहेगा, जिसके पास स्पीड रहेगा, तो वो लोग फॉर्म भर सकते हैं। तो उन लोगों के लिए आवेदन फिर बाईस आठ मतलब बाईस अगस्त से आप सत्ताईस अगस्त तक पुनः आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। तो अच्छी बात है कि आप लोग सहायक ग्रेड तीन स्टेनोग्राफर के लिए आप फिर से फॉर्म अप्लाई करिए जो लोग पीजीडीसीए है, भले उनके पास प्रमाण पत्र नहीं है। तो ये काम जो है हमारे राज्य शासन को भी करना चाहिए, और या फिर अगर राज्य शासन नहीं कर पा रहे तो हमारे लोक शिक्षण संचालनालय को टाइपिंग टेस्ट लेना चाहिए, जिससे कि जो नए अभ्यर्थी है जो ज़्यादा से ज़्यादा जो इस एग्ज़ाम को प्रमाण पत्र प्राप्त कर सके और आने वाली भर्तियों में उनका इस प्रमाण पत्र से जो है चयन होने की संभावना हो सके। तो ज़ाहिर सी बात है, ये एक कुटुंब न्यायालय या न्यायालय की तरफ़ से एक बहुत शानदार निर्णय है। छत्तीसगढ़ शासन को भी ऐसा निर्णय लेना चाहिए कि जो स्टेनोग्राफर और सहायक ग्रेड तीन वाला योग्यता है, उसको भी या तो परिवर्तन करना चाहिए, संशोधन करना चाहिए, जो पहले था वैसा रखना चाहिए, या फिर लोक शिक्षण संचालनालय के द्वारा जो हिंदी मुद्रा लेखन है उसका जो टाइपिंग एग्जाम है वो कराना चाहिए। फिलहाल शासन के पास दोनों ऑप्शन है। अब देख, देखने वाली बात है कि शासन क्या करती है। फिलहाल एक और बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर हम ध्यान आकर्षण करना चाहेंगे, जो कि ऐसी छत्तीसगढ़ में कई भर्तियाँ हैं जो पिछले कई वर्षों से अटकी हुई है। अगर हम बात करें छियासठ पदों के लिए जो इंदिरा गांधी विश्वविद्यालय में भर्ती हुई थी वो अटकी हुई है। आप देख रहे हैं सतहत्तर पदों पर जो अंबेडकर अस्पताल में भर्ती प्रक्रिया चालू हुई थी वो भी जो है अटकी हुई थी, उसकी भी भर्ती तीन साल हो गई। और साथ में एग्रीकल्चर विश्वविद्यालय में भी जो भर्तियाँ हैं वो भी जो है यहाँ पे क्या है, सीधी सी बात है, बहुत सारे रुकी हुई है। अब आप देखेंगे कि विधानसभा भर्तियाँ भी रुकी हुई है। तो जाहिर सी बात है जब ऐसी भर्तियाँ रुकती है तो युवाओं में जो है एक बोलना चाहिए निराशा आ जाती है कि भाई ये भर्ती तीन साल हो गई, चार साल हो गई, क्यों अभी तक भर्तियाँ नहीं हो रही है। और इससे नुकसान युवाओं का ही होता है, क्योंकि जाहिर सी बात है उनकी एज बढ़ती है, उनकी जो पहले जो पढ़ने की क्षमता है और वर्तमान में जो पढ़ने की क्षमता है उसमें जो है कहीं ना कहीं जो प्रभाव होता ही है। पहले अगर कोई युवा छः घंटा पढ़ पाता था तो अब वो युवा युवा जो है मुश्किल से तीन से चार घंटा पढ़ पाता है। कहीं ना कहीं वो एज इम्पैक्ट है वो पड़ता ही है आने वाले समय में। तो फिलहाल शासन को जितनी भी रुकी हुई भर्तियाँ उस पर जल्द से जल्द अप्रोच करना चाहिए ताकि जो रुकी हुई भर्तियाँ उसको जल्द से जल्द युवाओं को नौकरी मिल सके और युवा जो है एक कहीं ना कहीं आर्थिक और शारीरिक और मानसिक रूप से पीड़ित है तो वो जो है कहीं ना कहीं एक अच्छा जीवन यापन कर सके। फिलहाल एक बहुत ही शानदार न्यूज़ निकल के आ रही है अग्निशमन विभाग से। एग्जैक्टली अग्निशमन विभाग में भी आपको, आपने देखा था कि अप्रैल में 24 अप्रैल की बात है, जहां पे आ, बोलना चाहिए सीधी सी बात है, VYAPAM के द्वारा डाटा एंट्री ऑपरेटर जो है संयुक्त भर्ती के तौर पर अग्निशमन विभाग ने निकाला था, परंतु योग्यता के कारण VYAPAM ने वापस भेज दिया था। अब हो ये रहा है कि अग्निशमन विभाग ने, जैसा कि आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, ये है 16 जून का लेटर। अब इस देखिए 16 जून के लेटर में क्या-क्या पद बताया गया है कि यहाँ पे सबसे पहले राज्य आपदा मोचन बल के वाहन चालक, वाहक चालक cum operator, washroom operator, fireman, stenographer, wireless operator, संविदा मैकेनिक, सहायक ग्रेड तीन एवं भृत्य के पद पर भर्ती होगी। और इसके लिए जो समिति है वो गठित की गई है। यहाँ पे पूरे लोगों का नाम बताया गया है। और अच्छी बात यह है कि लगभग ये जो पद है ये लगभग दो सौ सत्तावन पद है। बहुत सारे पद है, दो सौ सत्तावन अलग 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 पद है। इसमें जो लिखे वो तो पद है ही, इसके अलावा भी पद है। लगभग दो सौ सत्तावन पद की जानकारी हमें मिल रही है, परंतु कुछ प्रोटोकॉल है फिलहाल आने वाले समय में आपको बता दिया जाएगा विस्तारपूर्वक। लेकिन ये अच्छी बात है कि आपको निराशा में आशा की किरण मिल रही है। आने वाले समय में कुछ भर्तियां जो है इसको VYAPAM करेगी, कुछ भर्तियां जो है CGPSC के माध्यम से होगी और कुछ भर्तियां जो है वो संविदा के तौर पर निकलेगी। तो यहाँ पे सारे ऑप्शन है और कंटिन्यू यहाँ पे विभाग भी जो है इंटरनल कार्य कर रहा है और आपके आने वाले समय में जो है इसके अग्निशमन विभाग से बहुत ही जल्द जो है भर्तियाँ देखने को मिलेगी, चाहे वो संविदा के तौर पर या CGPSC के तौर पर या VYAPAM के तौर पर, कहीं ना कहीं आपको इसमें भर्तियाँ जरूर देखने को मिलेगी। तो आप लोग या तो देखिए अग्निशमक वाले के लिए तो निकलेगा ही, नॉर्मल ग्रेजुएशन वालों के लिए निकलेगा, जैसे कि जो आठवीं पास है, दसवीं पास है, बारहवीं पास है, ग्रेजुएशन है, पोस्ट ग्रेजुएशन है, या जो CGPSC की तैयारी कर रहा है, CGvyapam की तैयारी कर रहा है, सभी के लिए जो है यहाँ पे वैकेंसी निकलेगी। कुछ वैकेंसी संविदा तौर पर भी निकल सकती है। कहीं ना कहीं युवाओं के लिए एक जो अंधेरे में आशा की किरण है। देखिए आप लोग को मैं बार-बार कह रहा हूँ, किसी भी चीज़ को बोलना चाहिए अखबार को अपने मन में लेके निगेटिव चीज़ें लाने से अच्छा है कि ये जो आठ से बारह बारह महीने का समय, अगर आप इसमें मेहनत करेंगे तो डेफिनेटली जो है आपको एक सरकारी पद प्राप्त जरूर होगा। क्योंकि आने वाले समय में जो है यही एक गोल्डन टाइम है। जिस प्रकार से आप लोगों ने पिछले साल देखा था कि जो नवंबर दिसंबर का महीना था, आप लोगों ने देखा था कि एक संडे को दो एग्ज़ाम कंडक्ट कराया था VYAPAM ने, और वहीं पे आपको बीच-बीच में जो है CGPSC का भी एग्ज़ाम देखने को मिला था। तो ये जो है फिर से इतिहास बोलते हैं, इतिहास अपने आप को दोहराता है, तो कहीं ना कहीं यही चीज़ें फिर से आपके समक्ष प्रस्तुत होने वाली है। और इसके अलावा फिर आपके पास जनवरी फरवरी और अक्टूबर तक का जो महीना है वो तो रहेगा ही भर्तियों से संबंधित। तो जाहिर सी बात है यही जो महीना बचा है आप लोगों को अपना सब कुछ जो है पढ़ाई पर फोकस करना है, जिससे कि आपका भविष्य एक उज्जवल हो और आपको एक सरकारी नौकरी प्राप्त हो सके। और यही एक पॉजिटिव चीज़ आपको सोचना है अपने मन में कि एक सरकारी पद यही आठ से बारह महीने में आपको प्राप्त करना है। आप लोगों ने देखा कि पिछले जो कुछ सप्ताह पहले, पिछले जो सप्ताह है उसमें किस प्रकार से जो है गति आई है भर्तियों में, जैसा कि आप लोगों ने मंडी बोर्ड में देखा था, राजस्व एवं आपदा प्रबंधन विभाग में भी आप देख ही रहे हैं, साथ में आप लोगों ने जल संसाधन विभाग के बारे में देखा। तो कंटिन्यू जो बड़ी भर्तियां हुई थी उसके लिए जो विभाग है वो प्रोसेस में आगे कर रहा है। साथ में आने वाले समय में भी जो CGPSC हो गया या CGvyapam में हो गया, बहुत जल्द जो है आपको विज्ञापन देखने को मिलेगा। ऐसी आप लोगों को मनगढ़ंत ऐसा कुछ भी नहीं है, सिर्फ अपना पॉजिटिव अप्रोच के साथ याद रखिएगा वैकेंसियाँ आना तय है और बस आप लोग एक टारगेट, एक सिलेबस लेके, एक वैकेंसी लेके तैयारी में जुट जाइए। यही एक पूरा पॉजिटिव न्यूज़ देना था। आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी को मालूम है हमारे यहाँ भागवत चल रहा है, फिर भी हम समय निकाल के आपके समक्ष एक पॉजिटिव न्यूज़ देने की कोशिश कर रहे हैं ताकि आपका भविष्य एक आपका जो मोटिवेशन है आपको मिल सके और कहीं ना कहीं आप एक अपनी, अपनी अच्छी तैयारी कर सके। आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर, लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।